ओके, क्वेश्चन नंबर 51 पे है बेटा अपन, ठीक है। Match the animal listed under column 1 with the zoological name under column 2, ठीक है। तो यहाँ पे क्या दिया है, एक एनिमल दिया है बेटा जैसे स्टारफिश, उसका जूलॉजिकल नेम या साइंटिफिक नेम आपको बताना है क्या है करके, ठीक है। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं बेटा एनसीईआरटी में भी ये दिया हुआ है कि जो स्टारफिश होती है, स्टारफिश को अपन क्या बोलते हैं, स्टारफिश को अगर आप देखेंगे तो एनसीईआरटी में जाइए बेटा पेज नंबर 54 पे, स्टारफिश को बोलते हैं एस्टेरियस, ठीक है। तो एस्टेरियस मतलब ए का तो हो गया, एस्टेरियस है सेकेंड ऑप्शन पे, तो ए का हो गया सेकंड, लेकिन दो ऑप्शन दिए, ऑप्शन ए और ऑप्शन सी दिया है कि ए का सेकंड दिया है, फॉर श्योर ए या सी में ही होगा। नेक्स्ट जो है बेटा ऑरेलिया, ठीक है। तो सेकंड जो है, सॉरी जेलीफिश, जेलीफिश को अपन क्या बोलते हैं, ऑरेलिया, ठीक है। तो उस हिसाब से बेटा जेलीफिश का आ जाएगा थर्ड, ठीक है। तो फर्स्ट आ गया एस्टेरियस, सेकंड जेलीफिश का आ जाएगा ऑरेलिया, ओके। वैसे तो आंसर आ चुका है बेटा क्योंकि एक ही ऑप्शन है ए और सी में से कि जिसका बी का आंसर थर्ड दिया है, बट स्टिल अपन एक क्रॉस चेक कर लेते हैं, जैसे डेविल फिश है, ठीक है। तो डेविल फिश आपको पता है, डेविल फिश किसको बोलते हैं अपन, devil fish is octopus, page number 54 पे दिया है बेटा ये। एंड लास्ट जो सेपिया है, सेपिया को बोलते हैं बेटा कटल फिश, मतलब डी का हो गया ए फर्स्ट ऑप्शन, ठीक है। तो इस हिसाब से भी अगर आप देखेंगे तो आपका आंसर आ चुका है, that is nothing but option A is correct, A for Agra. देखिए क्वेश्चन नंबर 52 क्या बोल रहा है बेटा, which of the following group of three animals is correctly match with their one characteristic, ठीक है। मतलब इन तीन एनिमल्स का एक कैरेक्टर कॉमन होना चाहिए, फीचर सही होना चाहिए। सबसे पहले तो इसको एक सॉल्व करने की ट्रिक आप देख लीजिए कि सबसे पहले देख लीजिए कि ये तीनों एक ही फाइलम को बिलोंग करते हैं क्या। अगर ये चीज़ आपने देख ली तो भी ये क्वेश्चन का आंसर बहुत ईजीली आ सकता है। क्वेश्चन नंबर जो ऑप्शन है बेटा फोर्थ देखिए, फोर्थ में क्या दिख रहा है, centipede and prawn they belong to Arthropoda, इनमें जॉइंटेड अपेंडेजेस होते हैं, लेकिन सी आर्चिन, सी आर्चिन पता है बेटा, ये सी आर्चिन जो है ये इकाइनोडर्मेटा को बिलोंग करता है, इसकी वजह से कहीं ना कहीं इसमें जॉइंटेड अपेंडेजेस तो नहीं होंगे, मतलब sea urchin odd man out हो गया, जिसकी वजह से डी ऑप्शन नहीं होगा, ठीक है। एनसीईआरटी में भी दिख रहा है आपको बेटा ये। ऑप्शन सी देखिए, ऑप्शन सी में क्या आ रहा है, liver fluke, sea anemone and sea cucumber, ठीक है। तो ये भी गलत है बेटा, स्लीव जो लीवर फ्लूक है इसमें बायलैटरल सिमेट्री हो सकती है, लेकिन sea anemone and sea cucumber इसमें आपको पता है बेटा कि इसमें एक बिलोंग करता है सिलेंट्रेटा को एंड सी कुकुम्बर बिलोंग करता है बेटा इकाइनोडर्मेटा को, और दोनों के पास है रेडियल सिमेट्री, तो ये भी गलत हो गया, दो ऑड मैन आउट है यहाँ पे। ऑप्शन बी देखिए, cockroach, locust and Taenia. Taenia आप देखिए बेटा ये टेपवर्म है, मतलब ये प्लेटी हेलमिन्थेस है, इनमें मेटामेरिक सेगमेंटेशन नहीं होते, तीन ही फाइलम है जिसमें मेटामेरिक सेगमेंटेशन होता है। नंबर एक एनेलिडा, नंबर दो आर्थ्रोपोडा एंड नंबर तीन कॉर्डेटा। लेकिन ये जो है टीनिया, ये प्लेटीहेलमिन्थस में है, मतलब इसमें मेटामेरिक सेगमेंटेशन होगा क्या? नहीं होगा। Therefore the correct answer is first. Scorpio, spider and cockroach, they have ventral solid nervous system, है ना, ठीक है। Answer is A, A for Agra. एक और बात है बेटा, आप देख लीजिए कि ये जो आता है जैसे आर्थ्रोपोडा है, ये नॉन कॉर्डेटा में आता है ना, एंड नॉन कॉर्डेटा में central nervous system is ventral and heart is dorsal, ठीक है। तो ये बात हमेशा याद रखिए बेटा कि जितने भी नॉन कॉर्डेट्स है, ठीक है, कॉर्डेटा फाइलम को छोड़ के जितने भी दूसरे फाइलम है सब में जो हार्ट रहेगा वो डोर्सल रहेगा एंड जो नर्वस सिस्टम रहेगा वो वेंट्रल रहेगा। In case of Chordata the heart is ventral and जो ब्रेन है, जो सीएनएस है वो डोर्सल रहेगा, है ना।
देखिए इस एमसीक्यू में क्या बोल रहा है बेटा, क्वेश्चन नंबर 53 में कॉलम वन को कॉलम टू से मैच करना है with correct codes given below, ठीक है। तो यहाँ पे कॉलम फर्स्ट में ऑर्गेनिज्म दिया है एंड वो किस फाइलम को बिलोंग करता है इस चीज़ को आ, देखना है बेटा, ठीक है। तो आपको पता है हिरोडीन, ऑप्शन ए जो है हिरोडीन, ये आपको पता है बेटा ये लीच होता है, ठीक है। देखिए एनसीईआरटी का भी फिगर आपके सामने आ चुका है, हिरोडीन लीच।
नेक्स्ट जो ऑप्शन है बी, कैनाल सिस्टम। तो आपको पता है बेटा जो कैनाल सिस्टम्स होते हैं they are present in Porifera sponges, therefore जो बी रहेगा कैनाल सिस्टम, इसका आंसर कहीं ना कहीं फोर्थ रहेगा, ओके।
जो सी दिया है बेटा नीमेटोसिस्ट, तो नीमेटोसिस्ट आपको पता है बेटा सिलेंट्रेटा में आता है एंड सिलेंट्रेटा में क्या एग्जांपल दिया है यहाँ पे, हाइड्रा। नेक्स्ट जो है बेटा ऑप्शन डी जो है फीदर स्टार, तो आपको पता है बेटा फीदर स्टार जो होता है वो इकाइनोडर्मेटा में आता है, मतलब डी का रहेगा इकाइनोडर्मेटा, ओके। लास्ट जो ऑप्शन है बेटा इंसेक्ट, तो इंसेक्ट आपको पता है ये जो टर्माइट्स होते हैं ये इंसेक्ट की कैटेगरी में आएंगे, है ना। तो इस हिसाब से ई का जो फिफ्थ है वो तो एक ही ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, that is सी। तो therefore the correct answer C, C for Chennai. Question number 54 पे आ चुके हैं बेटा अपन, क्लासिफिकेशन ऑफ कॉर्डेट्स के क्वेश्चन चालू हो गए यहाँ पे। Identify the animal A and name of the phylum which belongs to B, ठीक है। तो ए में एनिमल का नाम दिया है बेटा एंड दूसरा बी ऑप्शन जो है वो कौन से फाइलम को बिलोंग करता है ये बताना है आपको। तो एनसीईआरटी का ही फिगर है बेटा ये, ये क्या है, ये बैलेनोग्लॉसस है एंड ये किस फाइलम को बिलोंग करता है बेटा, ये बिलोंग करता है हेमिकॉर्डेटा को। तो कहीं ना कहीं सिंपल आंसर है यार, बैलेनोग्लॉसस हेमिकॉर्डेटा, है ना। Therefore the correct answer is A, A for Agra.
नेक्स्ट एमसीक्यू आपके सामने आ चुका है बेटा, which of the following matching pair of body features and animal possessing it. मतलब आपको लेफ्ट साइड में दिया है एक बॉडी का फीचर एंड कौन से एनिमल ये फीचर दिखाई देता है, ठीक है। तो सबसे पहले लास्ट से स्टार्ट करते हैं बेटा, आपको दिखाई देगा post anal tail present in octopus, बिल्कुल गलत बात है। आप देख पा रहे हैं बेटा नीचे आपके सामने एक चार्ट आ चुका है जिसमें कॉर्डेटा एंड नॉन कॉर्डेटा के फीचर्स दिया है, और उसमें नीचे साइड में देखिए नॉन कॉर्डेटा में पोस्ट एनल टेल एब्सेंट, मतलब जो मोलस्का है, जो ऑक्टोपस है बेटा, इसमें पोस्ट एनल टेल एब्सेंट होती है, तो ये ऑप्शन तो बिल्कुल ही गलत हो गया। उसके बाद ऑप्शन सी देखिए, ventral heart present in Scorpio, ये भी गलत है क्योंकि वेंट्रल हार्ट होना ये कॉर्डेटा की निशानी है। पॉइंट नंबर फोर्थ देखिए बेटा, है ना, तो ये भी गलत हो गया क्योंकि octopus, uh, sorry Scorpio belongs to Arthropoda, है ना। पहले तो इस डायग्राम को देख लियो ऑप्शन बी पे जाने से पहले। ये है भैया कैमेलियन, ठीक है, गिरगिट जिसको अपन बोलते हैं, ये आता है रेप्टाइल्स में, रेप्टाइल आता है कॉर्डेटा में। अब ये क्या बोल रहा है, एंड कॉर्डेटा में फीचर्स देखिए बेटा, ऑप्शन नंबर थ्री मतलब पॉइंट नंबर थ्री देखिए, pharynx with perforated gill slits, मतलब इनके पास गिल स्लिट्स होते हैं, ठीक है। एंड कैमेलियन किसमें आता है बेटा, कॉर्डेटा में आता है, but pharyngeal gill slits are absent in the embryo of chameleon. Option B भी गलत हो गया है ना, क्योंकि जो कैमेलियन होता है बेटा ये कॉर्डेटा में आता है एंड कॉर्डेटा का पॉइंट नंबर थ्री, थ्री है, फेरेंजियल गिल स्लिट्स आर प्रेजेंट, तो ये ऑप्शन भी गलत हो गया। अब इकलौता एक ऑप्शन यही बचता है बेटा, ventral central nervous system is present in leech, ठीक है। तो हमेशा याद रखेंगे बेटा कि ये जितने भी नॉन कॉर्डेटा है इनमें जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम होता है वो वेंट्रल होता है एंड हार्ट डोर्सल होता है, जबकि कॉर्डेटा में उल्टा होता है। कॉर्डेटा में क्या होता है बेटा, कॉर्डेटा में हार्ट वेंट्रल है एंड नर्व कॉर्ड जो है, स्पाइनल कॉर्ड जो है वो डोर्सल साइड में होता है, है ना। Therefore the answer becomes A, A for Agra. मेरा ये मानना है बेटा कोई भी ना, अ, 2019 तक के पेपर देख लीजिए आप, कहीं ना कहीं चार से पाँच एमसीक्यू डायग्राम के ऊपर तो आ ही जाता है, ठीक है। तो इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 56 स्टार्ट करता है बेटा। Animals belonging to phylum Chordata are fundamentally characterized by the presence structure noted A B C D, ठीक है। तो आपको पहचानना है भाई साहब कि कौन सा स्ट्रक्चर क्या है। सबसे पहले मेरे को इजी जो दिख रहा है ना एनसीईआरटी में पेज नंबर 55 पे जो दिया है वो दिखाई दे रहा है बेटा गिल स्लिट्स। सी पे तो गिल स्लिट्स आएगा और ऑप्शन ए और बी दोनों में सी पे गिल स्लिट है, ऑप्शन सी और डी यहाँ पे नहीं है, मतलब कहीं ना कहीं correct answer is between A and B, ठीक है बेटा। दूसरा जो देखते हैं ए, तो ए आप देख पा रहे हैं बेटा एज पर फिगर तो ए is nerve cord, ठीक है, तो ए हो गया नर्व कॉर्ड एंड जो बी है वो है नोटोकॉर्ड, है ना। कितना इजी चीज़ है भाई। और डी जो है वो है पोस्ट एनल टेल। तो सारी चीज़ें बराबर से दी हुई है in option B, B for Bombay, therefore the correct answer becomes B, है ना। चलिए Which of the following phyla is correctly match with the two generalise characters, ठीक है। तो एक फाइलम दिया है बेटा एंड उसके दो कैरेक्टर्स दिया है, तो आपको क्रॉस चेक करना है कि सारे सही है क्या। ऑप्शन ए देखिए क्या बोल रहा है, Echinodermata has pentamerous radial symmetry, ये सही है, and have mostly internal fertilization. ये स्टेटमेंट गलत हो गया है क्योंकि इस एनसीईआरटी के डायग्राम में देखिए बेटा last line, the fertilization is external, usually external बोल रहा है ना, तो एकाइनोडर्मेटा में तो यूजुअली एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है। स्टेटमेंट ए बिकम्स रॉन्ग, ठीक है, as per NCERT. Option B पे नज़र डालते हैं बेटा, मोलुस्का नॉर्मली ओविपेरस, बिल्कुल सही बात है। देखिए they are usually dioecious and oviparous with indirect development. और आपको पता है बेटा इनडायरेक्ट डेवलपमेंट का मतलब है कहीं ना कहीं लार्वल स्टेज इन्वॉल्व होगी, ठीक है। और आप देख पा रहे हैं बेटा इनके जो लार्वा है इनका नाम होता है ट्रोकोफोर लार्वा और वेलिगर लार्वा, ठीक है। तो इनके लार्वा का नाम होता है ट्रोकोफोर और वेलिगर लार्वा, ठीक है। तो ये दोनों भी स्टेटमेंट जो पॉइंट्स है उसके कैरेक्टर्स है बेटा वो सही दिखाई दे रहे हैं, मोलुस्का के ही पॉइंट है। तो मुझे बी ऑप्शन सही लग रहा है, सी और डी को भी एक बार देख लेते हैं, है ना। सबसे पहले तो आप राइट साइड में देखिए बेटा, आपको दिखाई देगा respiration organs are gills, book lungs, book tracheal system, ठीक है। तो बुक लंग्स, बुक गिल्स, ये सारी होती है बेटा रेस्पिरेशन। अब आते हैं ऑप्शन सी पे, देखिए आपको दिखाई देगा arthropoda body is divided into head, thorax and abdomen, ये स्टेटमेंट सही है, बट रेस्पिरेशन बाय माउथ लिखा हुआ है, ठीक है। तो रेस्पिरेशन बाय माउथ नहीं होता है, respiration takes place by book gills, book lungs, gills and tracheal system, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट सी भी गलत हो। फोर्थ पॉइंट है बेटा, कॉर्डेटा नोटोकॉर्ड परसिस्ट थ्रू आउट, ठीक है। तो आपको पता है बेटा कि नोटोकॉर्ड थ्रू आउट नहीं होता है, किसी किसी जो जैसे कि यूरोकॉर्डेटा होता है बेटा, इसमें बोला गया है कि जो यूरोकॉर्डेटा होते हैं इनमें लार्वल टेल में ही होता है, ठीक है। तो थ्रू आउट नहीं होता है, लाइफ टाइम नहीं होता है, लार्वल स्टेज में ही होता है, वो भी टेल पार्ट में होता है, ठीक है। चलिए इसके बाद and separate anal and urinary opening to outside, ये तो सही है कि यूरिनरी ओपनिंग एंड जो आपकी ये है यूरिनरी ओपनिंग टू आउटसाइड है बेटा, तो वो anal opening and urinary opening वो अलग अलग होती है, लेकिन नोटोकॉर्ड परसिस्ट थ्रू आउट ये बात गलत है, कहीं ना कहीं ये ऑप्शन गलत रहेगा बेटा, डी भी गलत है। तो एज पर this आप ऐसे बोल सकते हो बेटा कि ऑप्शन बी करेक्ट है, बी फॉर बॉम्बे। और आपको पता है बेटा कि कुछ जो होते हैं जैसे कि एडवांस कॉर्डेटा होता है जिसको अपन बोलते हैं वर्टिब्रेटा। तो वर्टिब्रेटा में the notochord is replaced by vertebral column, है ना। तो नोटोकॉर्ड परसिस्ट थ्रू आउट बोलना ये गलत हो जाता है, क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ एडवांस कॉर्डेटा में जैसे कि वर्टिब्रेट्स होते हैं, इनमें notochord is replaced by vertebral column. Therefore the correct answer becomes B, B for Bombay. Mollusca normally oviparous and development through trochophore and veliger larva. Okay, next next MCQ start करते हैं बेटा। The echinoderms, hemichordata and chordata had been of the following larva as ancestral form. ठीक है, तो आपको पूछा गया है कि इसमें से कौन सा ऐसा लार्वा है जो कॉमन है इकाइनोडर्मेटा, हेमिकॉर्डेटा एंड कॉर्डेटा के लिए एज एन एंसेस्ट्रल फॉर्म। ठीक है, तो आपको दिखाई दे रहा है बेटा यहाँ पे कि ये जो बिप्पिनारिया, ऑप्शन डी से स्टार्ट कर रहे हैं, ऑप्शन डी ये जो है Bipinnaria, it is the larva of Echinodermata, है ना, इकाइनोडर्मेटा को ही ये बिलोंग करता है। ठीक है, ऑप्शन बी जो है ट्रोकोफोर लार्वा, ये कॉमन होता है बेटा एनिलिडा एंड मोलस्का के लिए, लेकिन it is not for Echinodermata, Hemichordata and Chordata. तो ऑप्शन बी भी कट गया, मतलब बी एंड डी दोनों कट चुके हैं। ठीक है, और ऑप्शन ए बी जो है, जो है टॉर्नारिया, टॉर्नारिया जो लार्वा है बेटा ये सिर्फ बिलोंग करता है हेमिकॉर्डेटा को। तो बाय एलिमिनेशन ऑफ ऑप्शन एक ही आंसर बचता है, that is डिप्लू डिप्लूरुला। देखिए आपके सामने डिप्लूरुला का हाइपोथेटिकल एंसेस्टर नाम का एक लार्वा आ चुका है बेटा, डिप्लूरुला। ठीक है, तो answer become C, C for Chennai. Okay, इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है बेटा, question number 59, crocodile penguin are similar to whale and dogfish in which of the following features. तो आपको एक कॉमन फीचर ढूंढना है जो इन सारों में कॉमन हो, क्रोकोडाइल, पेंगुइन, ठीक है, उसके बाद वेल एंड डॉगफिश। तो ठीक है, चलिए तो इसको एक एक करके देखते हैं बेटा। They possess a single stranded central nervous system. ठीक है, तो क्रोकोडाइल, पेंगुइन एंड वेल में तो हो सकता है, लेकिन जो डॉगफिश है, ठीक है बेटा, तो डॉगफिश जो है जिसको आप बोल सकते हैं स्कॉलियोडॉन एज पर एनसीईआरटी, ठीक है, तो डॉगफिश में जो ये है बेटा, जो सिंगल स्ट्रैंडेड नर्वस सिस्टम नहीं होता है, इसमें आप ऐसे बोल सकते हैं कि सिर्फ मेनिंजेस होते हैं। ठीक है, इसके बाद आपको पता है ऑप्शन बी देखिए बेटा, ये जो है ऑप्शन ए तो गलत हो गया है, ठीक है, क्योंकि ये डॉग फिश को सेटिस्फाई नहीं कर रहा था। ठीक है, lay egg and guard them till they hatch. तो आपको पता है बेटा the living mammal जो पानी में रहता है that is a whale, and all जो मैमल्स होते हैं बेटा दे गिव डायरेक्ट बर्थ, है ना, तो इसलिए जो वेल ऑप्शन है ये सेटिस्फाई नहीं कर रहा है सेकेंड ऑप्शन को कि दे ले एग, है ना। आप देख पा रहे हैं एक फिगर में कि whale giving birth to a baby whale, है ना। नेक्स्ट जो है बेटा option C possess bony skeleton, लेकिन आपको पता है ये जो डॉग फिश होती है ये कॉन्ड्रियोइक्थियस है। ठीक है, आपको दिखाई दे रहा है पेज नंबर 57 पे। ठीक है, डॉग फिश जिसको अपन बोलते हैं Scoliodon, that belongs to Chondrichthyes, मतलब ये सेटिस्फाई नहीं कर रहा है कि इसके पास एक बोनी स्केलेटन, इसके पास जो स्केलेटन है वो कार्टिलेज है, है ना। ऑप्शन डी करेक्ट है बेटा, D for Delhi. They have gill slit at their, uh, some stage, ठीक है। तो एम्ब्रियोनिक स्टेज में या कहीं तो भी किसी तो भी लाइफ स्टेज में इनके पास गिल स्लिट्स होंगी। क्यों? क्योंकि crocodile, penguin, whale and dogfish all of them belong to Chordata. और आपके सामने देखिए बेटा ये कॉर्डेटा का फीचर है। और पॉइंट नंबर, अ, 3 देखिए कि they have perfor pharynx has perforated gill slits. तो कहीं ना कहीं गिल स्लिट्स का पाया जाना ये कॉर्डेटा की निशानी है and all of them are chordates. Therefore the answer becomes D, D for Delhi. देखिए क्वेश्चन नंबर 60 आ चुका है बेटा। Read the given statement and select the correct option. दो स्टेटमेंट दिए हैं, इसमें से कौन से सही है? हो सकता है दोनों भी सही हो या एक सही हो या एक गलत हो या दोनों भी गलत हो, ठीक है। स्टेटमेंट फर्स्ट देखते हैं, Urochordata and Cephalochordata are often in called as invertebrate chordates, ठीक है। तो आप देखिए बेटा एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है ये चीज़, they are called invertebrates chordate, ठीक है। और आपको पता है बेटा कि ये जो कॉर्डेटा है तीन ग्रुप में डिवाइडेड है, यूरोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा एंड वर्टिब्रेटा। तो ये जो दोनों कह लेते हैं Urochordata and Cephalochordata, they are invertebrates क्योंकि इनमें वर्टिब्रल कॉलम नहीं होता है, ठीक है। जिनमें वर्टिब्रल कॉलम होता है उनको वर्टिब्रेटा कहते हैं, ठीक है। ओके बेटा, तो कहीं ना कहीं स्टेटमेंट फर्स्ट तो सही हो गया as per NCERT. Statement number 2 देखते हैं बेटा, they are the connecting link between invertebrates and chordates, ठीक है। तो इनवर्टिब्रेट्स एंड, uh, कॉर्डेट्स में ये आप ऐसे बोल सकते हो कनेक्टिंग लिंक है बेटा, ठीक है। लेकिन आप ये स्टेटमेंट देखिए बेटा, Balanoglossus is called as important connecting link between chordates and non chordate. And आपको पता है बेटा ये जो बेलानोग्लॉसस होता है ना ये हेमी कॉर्डेटा में आता है। तो ये स्टेटमेंट 2 तो गलत हो गया कि Urochordata and Cephalochordata connecting link है इनवर्टिब्रेट्स एंड कॉर्डेट में, ठीक है बेटा। तो ये स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। Therefore the first statement is correct but the second statement is not correct. Therefore the answer becomes B, B for Bombay. Okay, next question आ चुका है बेटा, question number 61। Read the following statement and select the correct option, ठीक है। तो दो स्टेटमेंट दिया है, इसमें से बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। Statement number 1, Cephalochordata bears notochord throughout their life, ठीक है। तो आप देख पा रहे हैं बेटा एनसीईआरटी का फिगर आपके सामने आ चुका है। यहाँ पे क्या बोल रहा है कि it extends from head to tail regions and it's persistent throughout the life. तो ये किसके बारे में बोल रहा है बेटा? ये सिफेलोकॉर्डेटा के बारे में ही बोल रहा है, है ना। तो स्टेटमेंट 1 तो हो गया सही। In Cephalochordata notochord extend from head to tail, मतलब वही स्टेटमेंट है एनसीईआरटी में लाइन बाय लाइन दिया हुआ है बेटा। ये बात आपको पेज नंबर 55 पे मिल जाएगी। Therefore both the statement are correct, है ना। Answer becomes A, A for Agra.
अब क्वेश्चन नंबर 62 में देखिए बेटा, match the column 1 with column 2 बोल रहा है विद करेक्ट ऑप्शन, ठीक है। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं आपको एग्जाम्पल दिया है बेटा, तो साइक्लोस्टोमेटा, तो आपको पता है बेटा आपके सामने एक फिगर आ चुका है, साइक्लोस्टोमेटा जो है ये बिलोंग करता है एग्नेथा को, ठीक है। देख रहे हैं ना आप कि ये जो सुपर क्लास है उसमें एक क्लास आती है बेटा साइक्लोस्टोमेटा, ठीक है। तो मतलब साइक्लोस्टोमेटा ए का तो हो जाएगा कौन सा ऑप्शन, थर्ड, मतलब ए का 3, ठीक है। और मेरे ख्याल से दो ऑप्शन बचते हैं बेटा ए के 3 के लिए, ठीक है। सी एंड डी जो ऑप्शन है उसमें ही है ए का 3, ठीक है। बाकी ऑप्शंस भी देख लेते हैं। ऑप्शन नंबर 2 देखिए एव्स, एव्स आपको पता है बेटा फिगर में भी देखिए एव्स जो है वो टेट्रापोडा में आ रहे हैं, है ना। तो देयरफॉर देखिए टेट्रापोडा बियर लिम्स उसमें आता है एव्स, तो एव्स बी का रहेगा कौन सा, फिफ्थ, ठीक है। और इकलौता एक ऑप्शन है बेटा बी का फिफ्थ, वो है सी ऑप्शन। बाकी आप मैच कर लीजिए, करेक्ट निकलेगा, ठीक है। जैसे ट्यूनिकेट्स है, बैलेनोग्लॉसस है एंड ऑस्टियोएक्थिस है, है ना। और आपको पता है बेटा ये जो ट्यूनिकेटा है ये ट्यूनिकेटा यूरोकॉर्डेटा में आता है, है ना। तो जिसमें सी स्क्वर्ट्स वगैरह आता है, ये सारे एग्जाम्पल यूरोकॉर्डेटा है, मतलब सी का ऑप्शन रहेगा सेकंड, ठीक है। उसके बाद देखिए कि ये जो बेलानोग्लॉसस है, बेलानोग्लॉसस कितने बार डायग्राम दिखाओ भैया, ये हेमिकॉर्डेटा में आता है, ठीक है। एंड जो लास्ट है ई ऑस्ट्रिक्थिस, ये क्या है बेटा, ये पाइसेस है, मतलब फोर्थ। इस हिसाब से भी आप देखेंगे तो ऑप्शन बन जाता है सी, ठीक है, सी फॉर चेन्नई। देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है बेटा, which of the following statement is incorrect, ठीक है। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन है जो गलत है आपको ये पता करना है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, सबसे पहले देखते हैं बेटा option A, it is present only in the larval, uh, stage of ascidian. तो आपको पता है बेटा कि नोटोकॉर्ड से रिलेटेड कौन सा स्टेटमेंट गलत है ये अपने को पता करना है, ठीक है। तो ऑप्शन ए देखिए, it is present in the larva tail of ascidian, ठीक है। तो आप देख पा रहे हैं बेटा कि ये जो यूरोकॉर्डेटा है, यूरोकॉर्डेटा एक का एग्जाम्पल है एस्किडिया, ठीक है। एंड उसके ऊपर की तीन लाइन पढ़िए, Urochordata notochord is present only in the larval tail, मतलब स्टेटमेंट फर्स्ट तो सही हो गया, ठीक है। स्टेटमेंट सेकंड पे आते हैं बेटा, it is replaced by vertebral column in adult frog, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट भी सही है। आपके सामने एक चार्ट आ चुका है बेटा कि देखिए इसमें कि जो आपका फ्रॉग है ये किस में आता है, ये आता है बेटा टेट्रापोडा में, और टेट्रापोडा किसमें आता है, वर्टिब्रेटा में। तो कहीं ना कहीं इसमें वर्टिब्रल कॉलम है, मतलब notochord is replaced by vertebral column in case of vertebrata, and vertebrata का ही एग्जाम्पल है ग्नैथोस्टोमेटा, ठीक है। और उसके अंदर ही आते हैं बेटा टेट्रापोडा और एम्फीबिया, एंड एम्फीबिया का एग्जाम्पल क्या है, फ्रॉग, मतलब वर्टिब्रल कॉलम रहती है फ्रॉग में, ठीक है। नोटोकॉर्ड काय में कन्वर्ट हो जाती है, वर्टिब्रल कॉलम। तो ये स्टेटमेंट भी सही है।
नेक्स्ट।
स्टेटमेंट क्या बोल रहा है, it is absent throughout the life of humans from very beginning. ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि आपको पता है बेटा कि ह्यूमंस में जो नोटोकॉर्ड है इनिशियल, इनिशियल स्टेज में एम्ब्रियोनिक लाइफ में, एम्ब्रियोनिक्स लाइफ में उसमें नोटोकॉर्ड होती है, तो ये स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। ऑप्शन डी देखते हैं। ऑप्शन डी बोलता है it is present throughout the life of an amphioxus, ठीक है। तो एम्फीऑक्सस आपको दिखाई दे रहा है बेटा कि ये जो है ये आता है सिफेलोकॉर्डेटा। सिफेलोकॉर्डेटा में ब्रैंकियोस्टोमेटा और उसके एग्जाम्पल एम्फीऑक्सस और लैंसेट, और उसी के ऊपर देखिए in cephalochordata notochord is present in the throughout the life, है ना। तो इस हिसाब से जो डी ऑप्शन है बेटा, डी फॉर दिल्ली, ये भी सही हो जाता है। इकलौता एक ऑप्शन जो गलत है वो है सी, और अपने को इनकरेक्ट ही ढूंढना था, therefore answer become C, C for Chennai. Okay, next MCQ है बेटा 64, in some chordates the notochord is modified into vertebral column, such animals are called vertebrates, ठीक है। Which of the following statement makes sense, ठीक है। तो इसमें से सीधी सीधी एनसीईआरटी का स्टेटमेंट है बेटा आपके सामने, all vertebrates are chordates but all chordates are not vertebrates because some chordates are protochordates, urochordates and cephalochordates, ठीक है। इसलिए ऑप्शन सी जो है, सी फॉर चेन्नई, ये सही बन पाएगा, ठीक है। अगर आप देख पा रहे हैं बेटा पेज नंबर 55 पे दिया हुआ है लास्ट पैराग्राफ, वहाँ पे दिखा है the chordate, the phylum chordate is divided into 3 sub phyla, एक है यूरोकॉर्डेटा, ट्यूनिकेटा और ट्यूनिकेटा, दूसरा है सिफेलोकॉर्डेटा एंड वर्टिब्रेटा। तो सारे के सारे कॉर्डेटा वर्टिब्रेटा नहीं है, क्योंकि कुछ कॉर्डेटा क्या है बेटा, सिफेलोकॉर्डेटा एंड प्रोटोकॉर्डेटा में भी आते हैं, है ना। इसलिए the C option becomes correct. All vertebrates are chordate but all chordates are not vertebrates. देखिए नेक्स्ट एमसीक्यू आ चुका है बेटा, a common characteristic of all vertebrates without any exception. तो आपको वर्टिब्रेट्स का एक कॉमन कैरेक्टर बताना है जो कि विदाउट एनी एक्सेप्शन हो, ठीक है। तो ऑप्शन ए देखते हैं बेटा, the division of body into head, neck, trunk, tail, ठीक है। तो आपको पता है बेटा बहुत सारे आप ऐसे बोल सकते हो वर्टिब्रेट्स है कि जिनमें टेल प्रेजेंट नहीं होती है। जैसे कि अगर आप बोलेंगे तो आप देख पा रहे हैं बेटा कि एम्फीबिया में जैसे फ्रॉग वगैरह है, इनके पास टेल नहीं होती है, ठीक है। इन ह्यूमंस इनके पास भी टेल नहीं है, तो कहीं ना कहीं इसमें बहुत सारे एक्सेप्शन आ सकते हैं, ठीक है बेटा। चलिए इसके बाद ऑप्शन बी देखिए, their body is covered by exoskeleton, ठीक है। तो बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनिजम्स है बेटा कि जैसे आप फिशेस बोलेंगे तो फिशेस में भी एक्सोस्केलेटन नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ एंडोस्केलेटन होता है, है ना। उनके पास स्केल्स होते हैं लेकिन वो एक्सोस्केलेटन की कैटेगरी में नहीं आएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद जो ये है the possession of two pair of functional appendages, ये भी गलत है बेटा, क्योंकि
ये जो एग्नेथा दिखाई दे रहा है ना वर्टिब्रेटा में, इसमें आता है साइक्लोस्टोमेटा, एंड ये जो साइक्लोस्टोमेटा है लैम्प्रे, इनमें usually two pair of
appendages are absent, therefore option C भी जो है ये गलत हो गया।
अब बचा है सिर्फ D, the presence of well developed skull. तो आप देख पा रहे हैं बेटा, this is Vertebrata are also called as Craniata, क्योंकि इन सभी के पास क्या होता है, इन सभी के पास एक वेल डेवलप्ड स्कल होता है। Okay,
Therefore the correct answer becomes D, D for Delhi, the presence of well developed skull. Next MCQ पूछ रहा है बेटा कि go through the following chart of division of subphylum Vertebrata and A B C D जो दिए हैं ना ब्लैंक्स, उसको फिल करना है, ठीक है बेटा। तो सी एंड डी तो बहुत इजी है, आपको पता है बेटा ये चार्ट एन सी ई आर टी में भी दिया हुआ है। सी जो है वो कहीं ना कहीं पाइसेस है जिसमें आता है कॉन्ड्रिक्थिस एंड ऑस्टियोइक्थिस, ठीक है, मतलब cartilaginous fishes and bony fishes. D जो है वो आता है बेटा ग्नैथोस्टोमेटा, ग्नैथोस्टो, ग्नैथो, सॉरी डी में आता है बेटा ग्नैथोस्टोमेटा का डिवीजन टेट्रापोडा, टेट्रापोडा हो गया। तो दो ही ऑप्शंस है, ऑप्शन ए और बी, इसमें वो दिया हुआ है। अब ये जो है बेटा एक्सटिंक्ट जो है ऑप्शन ए जो है, बी ऑप्शन तो पता है अपने को कि कहीं ना कहीं ये साइक्लोस्टोमेटा है, बट आप देख पा रहे हैं एक फिगर, इसमें एक्सटिंक्ट वैरायटी ऑफ एग्नेथा दिया है एंड वो होती है बेटा ऑस्ट्रैकोडर्मी, तो आपको ये याद रखना है। Okay, the correct answer over here is A, A for Agra. Next MCQ आ चुका है बेटा। नेक्स्ट एमसीक्यू क्या बोल रहा है, मैच द कॉलम पेयर, ठीक है। तो कॉलम वन को कॉलम टू के साथ पेयर करना है अपने को, मैच करना है, ठीक है। तो विंग्स, विंग्स किसके पास होते हैं, रेप्टाइल्स में होते हैं? नहीं। कॉन्ड्रिक्थिस, कार्टिलेजिनस फिशेस नहीं होते, ऑस्टिक्थिस नहीं होते, बोनी फिशेस में भी नहीं है। विंग्स आपको पता है बेटा बर्ड्स में होंगे। तो ए का तो भैया हो गया थर्ड। अब ऑप्शंस देखिए, ए का थ्री किस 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 में दिया है, आप देख पा रहे हैं बेटा ए और डी, ठीक है। तो ए और डी दोनों में से एक ऑप्शन करेक्ट होना चाहिए, ठीक है। चलिए तो इसके आगे भी देखते हैं। आप देख पा रहे हैं बेटा ऑपरकुलम, तो आपके सामने एनसीईआरटी का पेज आ चुका है बेटा, पेज नंबर 57। तो आप पे देख पा रहे हैं बेटा कि ऑस्टियोइक्थिस जो है, क्लास ऑस्टियोइक्थिस, इसमें होता है operculum which is covered by operculum. तो कहीं ना कहीं ये जो ऑपरकुलम है ये होता है बेटा ऑस्टियोइक्थिस में, मतलब बी का हो जाएगा फोर्थ, और इकलौता एक ऑप्शन है बेटा बी का जिसमें फोर्थ है, that is D, D for Delhi, ठीक है। इसके बाद जो स्क्विड्स होते हैं, स्क्विड्स आपको पता है बेटा कि ये रेप्टाइल्स में होते हैं। कार्टिलेजिनस एंडोस्केलेटन किसमें होगा? कार्टिलेजिनस फिश में होगा, जो कि है कॉन्ड्रियोक्थिस, है ना। Therefore the correct answer becomes D, D for Delhi. Next question आ चुका है बेटा, क्वेश्चन नंबर 68, ठीक है। तो यहाँ पे तो मैच the pair करना है अपने को, ठीक है। कॉलम 1 को कॉलम 2 से देखना है। इसमें दिया है बेटा एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट, ये दिया है ऑर्गन, और किस एनिमल में कौन सा एक्सक्रीटरी ऑर्गन है ये अपने को पता करना है, ठीक है। तो सबसे पहले बी ऑप्शन देखिए बेटा, मैल्फीजियन ट्यूब्यूल्स। मैल्फीजियन ट्यूब्यूल्स आपको पता है बेटा कि ये कहीं ना कहीं आर्थ्रोपोडा के एनिमल्स में रहते हैं, एंड आर्थ्रोपोडा का इन ऑप्शंस में कॉलम 2 में इकलौता एक एग्जाम्पल है बेटा कॉकरोच। तो कहीं ना कहीं इसका आंसर फिफ्थ होना चाहिए, बी का ऑप्शन जो है वो फिफ्थ होना चाहिए, ठीक है। मैल्फीजियन ट्यूब्यूल बी है ना, तो उसका ऑप्शन फिफ्थ होना चाहिए कॉकरोच, क्योंकि इकलौता एक आर्थ्रोपोडा वही है। तो और अगर आप कॉलम में देखेंगे तो आंसर्स में देखेंगे ऑप्शन में, तो बी का फिफ्थ एक ही ऑप्शन में दिया है, and that is option A, ठीक है बेटा। तो ये भी बहुत ईजी चीज़ है, बाकी चीज़ें ऑटोमेटिकली क्लियर हो जाएगी। जैसे आप बोलेंगे ना ए नेफ्रीडिया, आपको पता है बेटा ये एनेलिडा में होता है, एंड एनेलिडा में सेकेंड ऑप्शन, एनेलिडा का एग्जाम्पल क्या है बेटा, लीच है, ठीक है। इसके बाद सी देखिए प्रोटोनेफ्रीडिया, प्रोटोनेफ्रीडिया आपको पता है बेटा राउंड वर्म्स में होता है, है ना। एंड जो किडनी होती है, kidney are present in shark, ठीक है। तो therefore the correct answer is, आप ऐसे बोल सकते हो ए रहेगा बेटा। ओके ओके नेक्स्ट एमसीक्यू आ चुका है बेटा, question number 69, to which classes do the following animals belong, ठीक है। तो आपको दिया है A Petromyzon, B Scoliodon and C Pristis, ठीक है। तो आपको पता है बेटा कि ये जो पेट्रीमाइजोन है, एनसीईआरटी में भी दिया है बेटा, ये जो पेट्रीमाइजोन है जिसको अपन बोलते हैं लैम्प्रे, ये बिलोंग करती है साइक्लोस्टोमेटा को, ठीक है। आप देख पा रहे हैं एनसीईआरटी का पेज नंबर 56। इसके बाद, अ, जो स्कॉलियोडॉन है जिसको अपन बोलते हैं बेटा डॉग फिश, एंड जो प्रिस्टिस है बेटा जिसको अपन बोलते हैं सॉ फिश, ये दोनों भी बिलोंग करते हैं कॉन्ड्रिक्थिस की। मतलब ए बिलोंग करता है Cyclostomata and B and C दोनों बिलोंग करते हैं कॉन्ड्रिक्थिस। तो ऐसा ऑप्शन ए की दिखाई दे रहा है बेटा, option A Cyclostomata, Chondrichthyes and Chondrichthyes, ठीक है। Therefore the answer becomes A, A for Agra. 70 पूछ रहा है बेटा कि which of the following is not the characteristic of class Osteichthyes, ठीक है। मतलब इनमें से कौन सा कैरेक्टर है जो बोनी फिशेस का ऑस्ट्रिक्थिस का कैरेक्टर नहीं है, ठीक है। तो ऑप्शन ए देखिए, body is streamline and mouth is terminal. तो बोनी फिशेस का पॉइंट नंबर 2 देखिए बेटा, माउथ इज टर्मिनल, ठीक है। तो ये पॉइंट तो सही है भैया, ठीक है।
Gills are covered by operculum, ठीक है। तो आप देख पा रहे हैं बेटा gills are covered by operculum या ऑपरकुलम is present. ये फोर्थ पॉइंट दिखाई दे रहा है बोनी फिशेस, मतलब ओपरकुलम आपको बताया बेटा कि जो गिल स्लिट्स होती है उसकी कवरिंग को ऑपरकुलम बोलते हैं बेटा, जो कि बोनी फिशेस में प्रेजेंट होता है, कार्टिलेजिनस फिशेस में एब्सेंट होता है, ठीक है। Skin is covered with cycloid and placoid scale, ये स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। इनमें होता है बेटा
साइक्लॉइड एंड टीनॉइड स्केल, ठीक है, ना कि प्लेकॉइड स्केल, ठीक है। तो एनसीईआरटी में भी देख रहे हैं बेटा आप कि इनके पास cycloid and ctenoid scales होते हैं।
many of them are viviparous, ठीक है। तो आपके सामने एनसीईआरटी की ही एक लाइन आ चुकी है बेटा, दे आर मोस्टली ओविपेरस, मतलब ये अंडे देते हैं ना कि डायरेक्ट बर्थ देते हैं, ठीक है। तो option number third and fourth ये दोनों भी गलत हो गए हैं, ठीक है। तो देयरफॉर the correct.